हेलो एवरीवन, मेरा नाम खुशी है। क्या आप सभी जानते हैं कि sanvidhan Divas क्या होता है, कब आता है व क्यों मनाया जाता है? आइए मैं आपको sanvidhan Divas से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों से अवगत कराना चाहती हूँ। संविधान का अर्थ होता है जो हमारे व हमारे समाज के प्रत्येक नागरिकों के लिए एक उचित ढंग से समानता, स्वतंत्रता व सामाजिक व्यवहार की रूपरेखा चलाने के लिए नियमों व कानूनों का पालन कराता है, वह संविधान कहलाता है। संविधान प्रत्येक देश का एक मूल मंत्र व सर्वोच्च दस्तावेज होता है। संविधान को शक्ति का स्रोत माना जाता है। संविधान हमारे राजनैतिक, सामाजिक व न्यायिक क्रियाकलापों को सुव्यवस्थित रखने के लिए एक सही ढंग प्रदान करता है। संविधान हमें बताता है कि देश को कैसे चलाया जाए व संविधान इस बात का भी ध्यान रखता है कि किसी भी व्यक्ति के अधिकारों का हनन ना हो। संविधान के आधार पर हमारे देश की शासन व्यवस्था चलाई जाती है व नियमों को संचालित किया जाता है। भारत का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हुआ था, परंतु 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन के तहत लाहौर में पूर्ण स्वराज की मांग चल रही थी। पूर्ण स्वराज का अर्थ है कि अपना पूरा राज। जब अंग्रेज़ों ने हम पे शासन किया था तो गांधी जी के माध्यम से लाहौर अधिवेशन की शुरुआत हुई थी और वो ये बताना चाहते थे कि हमें पूर्ण स्वराज की मांग चाहिए। उन्होंने पूर्ण स्वराज के लिए लाहौर अधिवेशन में भाग लिया। पूर्ण स्वराज के तहत लाहौर में रावी नदी के तट पर 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्र दिवस के लिए अपना भारत का झंडा फहराया गया, जिसके कारण 26 जनवरी 1930 को एक स्वतंत्र दिवस के रूप में भी मनाया जाता था। परंतु 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ। 26 जनवरी 1950 को संविधान इसी वजह से लागू किया गया था। भारत का संविधान को बनने में दो वर्ष ग्यारह महीने व अठारह दिन का समय लगा। भारत के संविधान के पिता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कहलाते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की भी भारत के संविधान बनाने में एक अहम भूमिका है। भारत के संविधान एक सबसे बड़ा लिखित संविधान है। वर्ष 2015 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर बाबा साहेब की 125वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में 26 नवंबर को एक sanvidhan Divas के रूप में घोषित किया गया। तभी से यह प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है।
sanvidhan Divas का उद्देश्य भारत के नागरिकों को संविधान से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियाँ देना व उनको जागरूक करना। भारत को एक संप्रभुत्व लोकतांत्रिक गणराज्य घोषित किया गया। संविधान हमें स्वतंत्र, समानता, बंधुत्वता की भावना को बनाए रखने के लिए प्रेरित करता है तथा हमें अपने संविधान पे गर्व करना चाहिए। Thank you.